आप सबकी सितंबर की क्लोजिंग बहुत ही शानदार रही और आज हम 4 अक्टूबर पे हैं, तो हमारे पास में जो है वक्त है अपने बिजनेस को बड़ा करने का, अक्टूबर में और भी बड़ी क्लोजिंग करने का। तो जैसे कि आप जान रहे हैं मौसम बदल रहा है, तो जो है उसके साथ में जो है बहुत सारी जो है समस्याएं, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, फ्लू, वायरल ऐसा बढ़ रहा है। तो कैसे हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, अपने परिवार को स्वस्थ रख सकते हैं, और जो हमारा जो स्वास्थ्य का जो मिशन है, स्वास्थ्य लाभ पहुंचाना हर जने को, तो उस मिशन में हम कैसे बड़ा काम कर सकते हैं, आज के सेशन में हम इसके बारे में बात करेंगे। प्लस जो हमारे इस महीने के जो टारगेट्स हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। तो I hope आप बिल्कुल सीखने और जानने के लिए तैयार हैं। अ, हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप अपने वीडियो को ऑन करके बैठें और अपने साथ में डायरी, नोटपैड, पेन लेकर के जरूर बैठें, क्योंकि हम पॉइंट्स में बात करेंगे, बहुत सारे फायदों के बारे में बात करेंगे। तो अगर आपने लिखा हुआ होगा तो आप बहुत उसको आसानी से अपने कस्टमर्स को समझा पाएंगे, बता पाएंगे कि न्यूट्रीचार्ज एस फाइव लेने से क्या फायदे हैं या इसके अंदर कौन-कौन से तत्व हैं, कितनी मात्रा में है और उनका क्या फायदा है, ये सब आप बहुत आसानी से बता पाएंगे। तो मैं चाहूंगी कि आप अपने साथ में डायरी, नोटपैड, पेन लेकर के बैठे। तो शुरुआत करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है इसका नाम है न्यूट्रीचार्ज एस फाइव। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव जो है इसके अंदर पांच हर्ब्स, पांच पौधों से ली गई औषधियां हैं जो कि हमें हर बीमारी से मुक्ति दिला सकती हैं, जिसके बारे में हम अब अभी बात करेंगे। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के अंदर पांच ऐसी औषधियां हैं जो कि जो है हमें रोग मुक्त रख सकती हैं। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के अंदर ये पांच कौन-कौन से पौधों से ली गई औषधियां हैं, तो मैं चाहूंगी कि आप ये नाम तो लिखें ही, बट उनकी मात्रा भी लिखें कि कितनी मात्रा है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले है इसके अंदर ब्लैक सीड यानी कलौंजी, ये है कलौंजी है इसके अंदर दो सौ मिलीग्राम। फिर है इसके अंदर तुलसी डेढ़ सौ मिलीग्राम, नीम सौ मिलीग्राम, एलोवेरा पच्चीस मिलीग्राम और पुदीना दस मिलीग्राम। ओके, I hope ये आपको बिल्कुल याद है और पता है। न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के अंदर ये पांच औषधियां हैं। ओके, अब ये जो पांचों की पांचों जो औषधियां हैं ये मिलकर के हमें क्या काम करती हैं या क्या फायदा करती हैं, तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले जो है न्यूट्रीचार्ज एस फाइव अगर हम लेते हैं या किसी को देते हैं तो ये हमारी जो सूजन है, बाहरी सूजन, आंतरिक सूजन, उसको कम करता है। आप जानते हो कि जो है जैसे सपोज करिए अगर हमारे चोट लग जाए या कोई कोई कुछ भी अगर कोई इन्फेक्शन भी हो जाता है तो कई बार हमारे जो है सूजन आ जाती है। तो जो बाहरी सूजन है ये उसको भी कम करता है और हमारे शरीर के अंदर भी सूजन आती रहती है, ये उसको भी कम करता है। तो ये बाहरी और <coughs> आंतरिक सूजन दोनों को कम करने का काम करता है। ओके, नंबर वन फायदा इसका ये है। नंबर टू जो है, ये हमारे सांस के जो सिस्टम के अंदर, हमारा जो सांस लेने का जो तंत्र है उसके अंदर अगर कोई सूजन है, कोई रुकावट है, उसको भी दूर करने में मदद करता है। तो इसका क्या अर्थ है? तो यानी कि ये जो हमारी सांस लेने से संबंधित जो समस्याएं हैं, जैसे जिन लोगों को खांसी है, जिन लोगों को दमा है, या जिन लोगों को एलर्जी है, या जिन लोगों को जैसे अभी आप देखते हैं कि कोविड या वायरल इन्फेक्शन होता है तो वो फेफड़ों पर बहुत प्रभावित करता है, तो इन सारी स्थितियों के अंदर बहुत ही फायदा करता है। तो ये कैसे होता है? देखिए, जैसे कि आ, होता क्या है, जब ये जिन लोगों को भी ये जैसे दमा है, खांसी है, एलर्जी है, तो इनके हमारे जो ये सांस लेने का जो तंत्र है इसके अंदर क्या होता है? तो देखिए, आप जानते हैं कि हम जो है नाक से सांस को लेते हैं। ओके, हम नाक से सांस को लेते हैं, हमारी सांस जो है वो हमारे नाक से होते हुए ये हमारी जो सांस लेने की नली है इसके अंदर आती है, और फिर उसके बाद में ये हमारी जो सांस लेने की नली है, जैसे पेड़ की टहनियां होती है, बिल्कुल वैसे दो में बट जाती है और ये हमारे दो फेफड़ों में खुलते हैं। ओके, ये आप देखते हैं ये हमारे दो फेफड़े हैं और ये फेफड़ों के अंदर बिल्कुल जैसे पेड़ की छोटी छोटी टहनियां होती हैं, बिल्कुल वैसे ही हमारे जो है ये सांस लेने की नलियों जो है छोटी छोटी बट जाती हैं और हमारी सांस जो है हमारे नाक से होते हुए, हमारी सांस की नली में होते हुए, हमारे ये छोटी छोटी नलियों के माध्यम से हमारे फेफड़ों के हर हिस्से तक पहुंचती है। ओके, तो आप देखते हैं हमारी सांस अंदर आ रही है और फिर आप देखते हैं कि हम थोड़ी देर पे सांस को बाहर भी निकाल रहे हैं। ओके, हम सांस को अंदर लेते हैं और सांस को बाहर निकालते हैं। तो हमने जो सांस को अंदर लिए है वो फेफड़े हमारे उसका इस्तेमाल कर लेते हैं और जो बची हुई गैस है वो इसी रास्ते से वापस हमारे न, सांस की नली से होते हुए हमारे नाक से बाहर निकलती है। तो हम सांस को अंदर लेते हैं और सांस को बाहर निकालते हैं। और आप जानते हो कि एक स्वस्थ व्यक्ति को सांस लेने और सांस निकालने में, अंदर लेने और बाहर निकालने में कोई दिक्कत नहीं आती, राइट? बट जिन लोगों को दमा है, ओके, और आप जानते हैं कि अभी सर्दियां शुरू हो रही हैं तो दमा के जो केसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, या जिन लोगों को दमा है उनकी स्थिति थोड़ी सी गंभीर हो जाती है। तो जिन लोगों को दमा है, जिन लोगों को खांसी है, ये तो बहुत ही आम समस्या है और सर्दियों में हो ही जाती है। और जो जिन लोगों को एलर्जी है, जैसे बहुत सारे लोगों को अलग अलग चीजों से एलर्जी होती है। कई लोगों को जैसे धूल मिट्टी से होती है, कई लोगों को जो है तेज परफ्यूम, तेज स्मेल अगर कुछ है तो उससे होती है। कई लोगों को जैसे खेतों में जो ये कटाई होती है तो उसके बाद में जो छोटे छोटे कण जो पूरे हवा में फैले हुए होते हैं उनसे होती है, रुई से होती है, कई चीजों को खाने से होती है, किसी किसी स्पेसिफिक किसी खाने से होती है। तो ये जो एलर्जी है इससे कई लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है। और आप जानते हैं कि जैसे कोविड है, कोविड का आपने देखा होगा कि जिन लोगों को भी कोविड हुआ तो उनके जो है फेफड़े बहुत प्रभावित रहे, फेफड़ों में उनके बहुत ही जो है प्रॉब्लम हुई। तो ये क्यों हुई? इन सारी स्थितियों के अंदर हमारी जो सांस लेने की जो नलियां है उनके अंदर कोई सूजन आ गई, कोई रुकावट आ गई, पस आ गया, बलगम भर गया, तो इसकी वजह से हमारी सांस जो है वो सही से आ, अंदर आ और जा नहीं पा रही है। तो आपने देखा ही है कि जिन लोगों को दमा है उनको सांस लेने में दिक्कत आती है, जिनको खांसी हो रही है उनको भी सांस लेने में दिक्कत आती है, उनकी सांस लेने की नलियों के अंदर कोई सूजन या कोई पस बलगम भर, भर जाता है। इसी तरह से जिनको एलर्जी और जिनको कोविड है। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव क्या काम करता है? ये जो हमारी जो सांस लेने की नलियों के अंदर जो सूजन है, कोई रुकावट है, इसको दूर करता है। तो यानी ये किन लोगों को देना चाहिए? तो यानी कि बिल्कुल उन्हीं जिनको मैंने अभी आपको बताया, जिन लोगों को दमा है, जिन लोगों को खांसी है, जिन लोगों को किसी चीज से एलर्जी है और उनको सांस लेने में दिक्कत है, और जिन लोगों को कोई वायरल फीवर है या वायरल है, कोविड है, इन चारों स्थितियों में जो है हमारे फेफड़े प्रभावित होते हैं, तो ये उसमें काम करता है। ओके, तो ये हमारा दूसरा इसका फायदा है। तीसरा जो है, जैसे मैंने बताया कि मौसम बदलता है तो सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, वायरल वगैरह जो होता ही रहता है, तो ये जिन लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार है, ये उनको, उनके अंदर भी बहुत ही लाभदायक है, उनको हमें ये देना चाहिए। तो जिन लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, वायरल इन्फेक्शन है, उसके अंदर इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। तीसरा इसका फायदा है। चौथा जो है, ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप जानते हैं बहुत सारे लोग हैं जिनको त्वचा से संबंधित समस्याएं होती हैं। ओके, आप देखते हैं बहुत सारे लोगों को कील मुहासे होते हैं, फोड़े फुंसियां होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, ओके, या इस तरह से ये बेरंग त्वचा सी हो जाती है, या बहुत सारे लोगों को त्वचा की प्रॉब्लम जैसे कि एक्जिमा है या सोरियासिस, जो कि ये स्किन की प्रॉब्लम है, ये हो जाती है। ये सोरियासिस जो है, ये इसमें आप देखेंगे कि ये इस तरह के त्वचा पे ये ऐसे पैचेस हो जाते हैं, त्वचा सूखी सी हो जाती है, पपड़ी सी आ जाती है और यहाँ पे बहुत खुजली वगैरह होती है। और ये जो सोरियासिस है ये जो है सर्दियों में बहुत बढ़ जाती है। ओके, तो अभी जो है इसके केसेस जो है आपको जिन लोगों को पहले से सोरियासिस है उनके और ज्यादा बढ़ जाएंगे। ओके, और एक्जिमा भी आप देखते हैं कि इसके अंदर भी जो है त्वचा जो है वो बहुत ही रूखी सूखी सी हो जाती है और बहुत खुजली वगैरह होती है। तो ये जो त्वचा से संबंधित जो समस्याएं हैं इन पे इसका बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखे जाते हैं। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव जो है जिन लोगों को भी कील मुहासे, दाग धब्बे, फोड़े फुंसियाँ, एक्जिमा, सोरियासिस जो है उसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। ओके, तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव का ये अ, जो है चौथा फायदा है। पांचवा फायदा है कि ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या होता है? आपने देखा ही है कि कुछ लोग जो है जैसे ही मौसम बदलता है उनको जो है सर्दी खांसी जुकाम बुखार वगैरह हो जाता है, राइट? तो वो क्यों होता है? क्योंकि वो अंदर से कमजोर है, उनका शरीर जो है वो अंदर से कमजोर कमजोर है। इसीलिए थोड़ा सा भी अ, सर्दी खांसी हुआ, सर, थोड़ा सा भी मौसम बदला तो उनको ये कुछ ना कुछ समस्या हो जाती है। तो हमें अपने आप को अंदर से मजबूत करना है ताकि जो है अ, ये कोई भी अ, जो छोटी बीमारी है वो हमारे शरीर के अंदर ना आए। ये जो आंतरिक मजबूती होती है ना, इसको हम इम्यूनिटी कहते हैं कि जो हम अंदर से मजबूत हैं और इस, इतने मजबूत हैं कि कोई भी ये वायरस बैक्टीरिया वगैरह जो है ये हमारे शरीर में नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। इसको जो है हम रोग प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव अगर हम लेते हैं तो ये हमें अंदर से मजबूत करेगा और हमारे जो भी कोई छोटी मोटी ऐसी बीमारियां समस्याएं हैं उससे हमें राहत मिलेगी। ओके, तो इसका पांचवा फायदा है। छठा जो है इसमें एंटी डायबिटिक गुण है। एंटी डायबिटिक गुण का मतलब है जैसे एंटी डायबिटिक अगर आप देखोगे दो शब्दों का बना हुआ है, एंटी और डायबिटिक। तो डायबिटिक का मतलब जो है जो डायबिटीज से संबंधित है, ओके, और एंटी का मतलब उसके विरोध में। डायबिटीज यानी आप जानते हो शुगर की बीमारी, ओके, शुगर जिसमें ज्यादा हो जाता है हमारे खून के अंदर। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के अंदर है नीम, और नीम के जो है एंटी डायबिटिक गुण होते हैं। तो यानी कि ये हमारी जो जिन लोगों को भी डायबिटीज है, शुगर की बीमारी है, अगर वो लेते हैं तो उनके ब्लड शुगर को ये नियंत्रित करने में मदद करता है। आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा कि वो बोलते हैं कि उनकी शुगर बढ़ गई है या शुगर जो है कंट्रोल में नहीं आ रही है। तो अगर वो अपनी दवाइयों के साथ में, जो भी उनके डॉक्टर ने ऐसे दवाइयां दी हैं उसके साथ में न्यूट्रीचार्ज एस फाइव लेंगे तो उनकी डायबिटीज का बेहतर कंट्रोल होगा। ओके, सातवां फायदा है कि ये हमारे खून को साफ करता है। देखिए हमारे खून का साफ होना, हमारे खून का स्वस्थ रहना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हमारा खून जो है हमारे शरीर का ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। हमारे शरीर के जो हम हमारे जो हमने जो खाना खाया है उसके अंदर जो पोषक तत्व है, जो हमने जो सांस ली है उसका जो ऑक्सीजन है वो हर कोशिका तक पहुंचाने का काम करता है। जैसे हमने सांस का उदाहरण लिया था, हम सांस को अंदर लेते हैं वो हमारे फेफड़ों में जाते हैं, हमारे फेफड़ों की जो कोशिकाएं हैं वो सांस का इस्तेमाल कर लेती है और फिर उसके बाद में जो बची हुई गैस है वो हमारे नाक के माध्यम से बाहर आ जाती है, राइट। अब जो ये जो फेफड़ों में जो ऑक्सीजन है वो हमारे दिमाग तक कैसे पहुंचेगी, ओके, या हमारे जो है हड्डियों तक कैसे पहुंचेगी, या हमारी आंखों तक, या हमारे दिल तक कैसे पहुंचेगी? वो पहुंचेगी हमारे खून के माध्यम से। आपने कई लोगों को सुना होगा कि उनके दिमाग को जो है अ, अ, खु- अ, वो ऑक्सीजन नहीं मिली, इसीलिए अ, जो है उनको स्ट्रोक हो गया या उनके जो है कोई समस्या हो गई। ओके, ब्रेन स्ट्रोक हो जाता है जब अ, जो है हमारे दिमाग को ऑक्सीजन नहीं पहुँचती है। ओके, तो न, ये अ, ऑक्सीजन कौन लेकर के जाएगा? अब मतलब लाइक कोई तो अ, हमारे शरीर का एक अ, जो खून है ये ऑक्सीजन को हमारे शरीर के हर हिस्से तक लेकर के जाता है। तो इसका ठीक से काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इस, आ, सांस तो हमने फेफड़ों में ली है। ओके, और फेफड़ों से अब वो ऑक्सीजन जो है वो हमारे शरीर के हर हिस्से तक पहुंचेगी, तो उसको पहुँचाने का काम कौन करेगा? खून। इसी तरह से जैसे हमने खाना खाया, खाना तो हमने खाया, पेट के अंदर गया, पेट से आंतों के अंदर गया, आंतों के अंदर जो पोषक तत्व है वो अवशोषित हो जाते हैं। अब वो आंतों से जो वो पोषक तत्व है वो हमारे शरीर के हर हिस्से तक कैसे पहुँचेंगे? वो पहुँचेंगे खून से। तो हमारे खून का स्वस्थ रहना, हमारे खून का सही प्रकार से काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारे जो ये त्वचा की प्रॉब्लम्स होती हैं वो भी इसीलिए होती हैं क्योंकि हमारा जो है, अम, अ, जो, अ, हमारे खून के अंदर कुछ कमियाँ हैं। ओके, या खून साफ नहीं है। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव जो है हमारे खून को शुद्ध करता है ताकि हमारा श-, जो शरीर है वो सुचारू रूप से काम कर सके और हमारे शरीर के अंदर बीमारी ना आए। ओके, तो ये इसका सातवां फायदा है। आठवां फायदा है कि ये हमारे पाचन से संबंधित जो समस्या है उससे भी हमें रा-, राहत देता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग बोलते हैं कि उनको गैस है, बदहजमी है, या उनको भूख ठीक से नहीं लगती है। अम, तो ये जो है हमारे पाचन को भी सुधारने का काम करता है। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव का ये आठवां फायदा है। और नौवां जो है, आप देखेंगे कि ये हमारे शरीर के हर हिस्से को ठीक रखने में मदद करता है। हमारा पाचन, हमारी किडनी, हमारा लिवर, हृदय, जोड़, हड्डियाँ, सभी को स्वस्थ रखता है। तो न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के ये नौ फायदे हैं या ये नौ तरह से काम करता है। ओके, आई होप आपने ये सारे के सारे पॉइंट्स लिखे हैं। ओके, कोई अ, बताना चाहेगा कि न्यूट्रीचार्ज एस फाइव के ये पाँच कौन से, ये नौ कौन से फायदे हैं? ओके, सबसे पहले तो हम शुरुआत करते हैं कि न्यूट्रीचार्ज एस फाइव में पाँच कौन सी औषधियां हैं। हैंड रेज करें।